अगस्त सितंबर में आप फ्री में पौधे कैसे तैयार कर सकते हैं, कौन-कौन से तैयार कर सकते हैं और हमारे जो गमले की पुरानी मिट्टी होती है उसको फिर से उपजाऊ बनाने के लिए उसमें क्या मिलाना होता है, कटिंग लगे हुए प्लांट्स को कैसे रिपोर्ट करना है, वेस्ट डब्बों को आपको कैसे यूज करना है, देखना। तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो अगस्त सितंबर में आप फ्री में कौन-कौन से पौधे तैयार कर सकते हैं वो भी बताऊंगी। और मैंने जो जुलाई के मिड में मैंने कटिंग लगाई थी वो कटिंग भी आज मैं रिपोर्ट करूंगी। यानी बहुत सारे पौधों की मैंने ये छोटे-छोटे वेस्ट में ही बोटल्स में डब्बों में कटिंग लगाई थी। ये हिबिस्कस की कटिंग लगाई थी मैंने और ये इसमें बोगनविलिया की कटिंग लगाई थी। मेरी सभी कटिंग सौ परसेंट लग चुकी हैं, अच्छी खासी इनमें ग्रोथ हो चुकी है। अभी इनको रिपोर्ट करने का टाइम आ चुका है क्योंकि वन मंथ से ज़्यादा हो चुका है। तो फ्रेंड्स, ये देखो छोटे बोतल में इनमें अभी भी बेस्ट मौसम है, आप कटिंग लगा सकते हैं। अगस्त के लास्ट तक ये कटिंग आराम से लग जाती है और सितंबर में आप जो फ्लावर वाले प्लांट जो हमारे विंटर के आएंगे उनकी कटिंग भी लगा सकते हैं। वो भी लास्ट में आपको दिखाऊंगी मैं कौन-कौन से प्लांट की आप कटिंग तैयार कर सकते हैं जो मैंने कटिंग तैयार की हुई है। तो सबसे पहले मैं इनको रिपोर्ट करूंगी और रिपोर्ट करने के लिए मैंने गमले की ली है पुरानी मिट्टी। तो हमारे गमले की अगर चार पाँच साल पुरानी मिट्टी हो उसको दोबारा से उपजाऊ बनाने के लिए हमें उनमें क्या-क्या चीज़ें मिलानी होती हैं वो भी आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। आप देखना, आप पुरानी मिट्टी में भी पौधा रिपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको उसमें कुछ मिलाना होगा ताकि आपकी मिट्टी उपजाऊ हो जाए। तो ये वाला जो गमला है ये मेरा छः सात साल पुराना गमला है और इसमें मैंने एक एरिका पाम का प्लांट लिया था। तो वो जो पाम का प्लांट था वो मेरे को अच्छा नहीं दिया उन्होंने, वो ना तो अच्छे से उसने ग्रोथ की। तो देखो ये काली मिट्टी में लगा हुआ था तो वो आज मैंने निकाल के फेंक दिया क्योंकि वो सूख गया था बिल्कुल, उसने कोई ग्रोथ नहीं की। वो चार साल पुराना था और मैंने जो पिछले साल प्लांट लिया था वो मेरा काफ़ी घना और काफ़ी बड़ा हो चुका है। तो ये वाला एरिका पाम मेरा ख़राब था, तो ये काली मिट्टी में लगा हुआ था। उस टाइम में रिपोर्ट करते समय मैंने ये मिट्टी ज़्यादा हटाई नहीं, तो इसने काली मिट्टी ने मेरे प्लांट्स के रूट्स को गला दिया और ख़राब हो चुका है। तो अभी हम रिपोर्ट करेंगे इस मिट्टी में, पहले इसको उपजाऊ बनाएंगे। तो छेद तो आप गमले का चेक कर लें, अगर रुका हुआ तो उसको खोल लें। और ये मिट्टी में मैंने गोबर की खाद ही मिलाई थी उस टाइम। तो अभी हम इसको और उपजाऊ बनाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा और खाद मिला देंगे। तो फ्रेंड्स, आपके पास अगर फंगिसाइड पाउडर है तो वो मिला सकते हैं, अगर वुड ऐश है तो वो मिला सकते हैं। ये मैं वर्मी कंपोस्ट ही मिला रही हूँ। अब अगर आपके पास गोबर की खाद, किचन की खाद, सॉरी खाद, कोई भी खाद हो वो आप मिला सकते हैं। गमले की दोबारा से मिट्टी उपजाऊ हो जाती है और फंगिसाइड नहीं है तो आप हल्दी पाउडर मिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं तो इसमें सिर्फ वर्मी कंपोस्ट ही मिलाई है और इसी मिट्टी में मैं अपने पौधे रिपोर्ट करूंगी। जो मैंने कटिंग से तैयार किए थे और कटिंग वाले पौधे भी दिखाऊँगी, उनमें कैसी रूट्स आई हैं और उनको कैसे मैं रिपोर्ट करती हूँ वो भी देखना। आपको भी अगर कटिंग लगानी है तो कटिंग लगा लो और फिर अगर आपको रिपोर्ट करना है कोई पौधा तो आप ऐसे रिपोर्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो ये ऐसे तेल के डब्बे आते हैं हमारे घर में, मस्टर्ड ऑयल आता है इनमें और इनको आप पेंट वेंट करके ऐसे कटिंग के लिए यूज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो सभी मेरी कटिंग देखो अच्छे से लगी हुई है और ये जो डब्बे मैं इनको फेंकूंगी नहीं, इन बोतलों को लास्ट में इनका भी यूज करूंगी। तो इनमें भी मैं प्लांट लगाने वाली हूँ जो मेरे फ्री के ही हैं, बिल्कुल ऐसे ही तैयार हो गए हैं। तो आप देख सकते हो मेरा जो गार्डनिंग करने का तरीका है वो फ्री का ही है। तो पहले आपको मिट्टी डालनी होएगी, अपने जो भी प्लांट्स लगाया है उसको मिट्टी समेत निकालना होगा। तो फ्रेंड्स ये वाला जो प्लांट है इसमें चार पांच ही रूट्स आई हैं, बट इसको मिट्टी समेत मैंने लगा दिया। अभी इस प्लांट को निकालने का है तो आपको ऐसे अपने कोई भी पोट हो उसको थोड़ा सा हिला के और मिट्टी समेत ही उसको निकालना होता है, क्योंकि ये वाले जो प्लांट है अगर हम इसी गमले में या इसी पोट में या इसी वेस्ट में छोड़ देंगे तो ये अच्छे से ग्रोथ नहीं करेंगे। इससे अच्छा हम इनको निकाल के, तो आप देख सकते हो इसमें रूट्स आई हुई हैं, इनको आप निकाल के बड़े गमले में रिपोर्ट कर दे। तो फ्रेंड्स ये बोगनविलिया का प्लांट है और इस प्लांट को मैंने कटिंग से ही लगाया था, रोड साइड से मैं कटिंग लेके आई थी। इसमें रेड फ्लावर आते हैं, रेड रेड जो पिंक पिंक होते हैं वो वाले आते हैं। और ये जो अगर हम इस बोगनविलिया प्लांट को बड़े गमले में लगाते हैं तो ये अच्छे से ग्रोथ करेगा। तो नेक्स्ट ईयर के लिए मेरा फ्री का प्लांट तैयार हो चुका है, यानी चार पांच मेरे बोगनविलिया के हो गए हैं। एक बार तो मैं सभी इस गमले में ही लगा देती हूँ, ये गमला काफ़ी बड़ा है और इन प्लांट्स के लिए आ, सही रहता है। तो फ्रेंड्स ये मेरे अच्छे से इसमें लग जाएंगे और इनमें लगा के मैं पानी डाल के छाया में रख दूँगी। दस दिन के बाद आपको इसको अपडेट भी दिखाऊंगी। अभी ये वाला जो गमला है ये मेरा खाली है, इसमें मैंने बालू मिट्टी और गोबर की खाद मिला के पहले से ही रखी हुई थी। तो एक जो मेरे हबिस्कस वाले प्लांट है उनको मैं इसमें रिपोर्ट करूँगी। तो ये भी देखो आपको ऐसे ही मिट्टी को थोड़ा सा ऐसे चारों तरफ से हटा लेना है, यानी सॉफ्ट कर लेना है, फिर इसको आप निकालना है। तो इसकी भी रूट्स मैं दिखाती हूँ फ्रेंड्स। तो आप हिबिस्कस हो गया, बोगनविलिया हो गया, अगर आपके यहाँ अभी भी बारिश आती है तो आप कटिंग लगा सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स इसमें काफ़ी सारी रूट्स आ चुकी हैं, तो इसको मैं ऐसे कैसे ही अपने गमले में लगा दूंगी। तो फ्रेंड्स आप ऐसे कटिंग लगाएं, ऐसे फिर उनको रिपोर्ट करें और नए पौधे तैयार कर लें। ये सभी फ्री के ही पौधे हैं, हमारी गार्डनिंग भी हो जाती है, हमारा खर्चा भी नहीं आता है, हम फ्री में ही पौधे ऐसे तैयार कर सकते हैं।
अभी विंटर सीज़न आएगा, विंटर सीज़न के लिए भी आपको कटिंग लगानी होगी, प्लांट तैयार करने होंगे, तो हमें फ्लावर वाले प्लांट चाहिए होंगे, तो वो लास्ट में आपको वो भी दिखाऊंगी आप कौन-कौन से प्लांट की कटिंग लगा सकते हैं। और ये देखिए, ये मेरा गमला खाली है, इसमें भी मैंने एक हबिस्कस की कटिंग लगाई है, जो मैं गांव से लेके आई थी वो वाली कटिंग मैंने इसमें लगाई है। तो फ्रेंड्स, मैंने एक दो कटिंग और एक्स्ट्रा भी लगाई थी, जैसे मैंने नींबू की लगाई थी, मैंने मौसमी की लगाई थी। तो फ्रेंड्स, वो वाली कटिंग मेरी लगी नहीं, मैं आपको सच बता रही हूँ, बट मेरी गुड़हल की कटिंग मेरी लग गई है, बोगनविलिया की लग गई है, और भी बहुत सारी कटिंग मैंने यहाँ पे मैंने अपने गार्डन से लेके लगाई थी, वो सभी मेरी कटिंग लग चुकी हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखो, ये कटिंग भी मैंने इस, ये जो पौधा मेरा कटिंग से तैयार हुआ ये मैंने इसमें लगा दिया है एक बार के लिए। छोटा गमला है बट एक बार के लिए मैंने इसमें लगा दिया, ये अच्छे से लग जाएगा। तो हम इसको फिर फरवरी मार्च में इसको रिपोर्ट कर देंगे बड़े गमले में, तब तक नए गमले भी आ जाएंगे और हमारा जो प्लांट है वो अच्छे से बढ़ भी जाएगा, ग्रोथ भी कर जाएगा। अभी ये जो वेस्ट डब्बे बचे हैं इनको मैं फेंकने वाली नहीं, इनका भी मैं यूज करूँगी। तो आप देख सकते हो ये वाले जो पौधे हैं, ये पौधे मेरे फ्री के ही बने हैं। इसको कॉक्सकॉम बोलते हैं, मुर्गा कलगी बोलते हैं। तो इसमें फरवरी वाले मंथ में शीड गिर गए थे। मेरे पास एक प्लांट था, वो प्लांट भी फ्री का ही था मेरा, मेरी फ्रेंड ने दिया था। तो उसके जो फ्लावर आया था वो फ्लावर के शीड इसमें गिर गए थे। तो अभी इसमें बहुत सारे प्लांट बन गए हैं, इनको मैं निकाल के अलग-अलग इन डब्बों में लगा दूंगी ताकि मेरे को सर्दियों में फ्लावरिंग देखने को मिले। तो ये इसको सिलोसिया भी बोलते हैं, कॉक्सकॉम भी बोलते हैं, और इसकी जो पत्तियां हैं वो भी वैसे बहुत ज़्यादा खूबसूरत होती हैं और इसमें रेड कलर के बिल्कुल वेलवेट के जैसे फ्लावर आते हैं और बहुत ही प्यारे लगते हैं। और वो वाला जो फ्लावर है वो एक मंथ तक खिला रहता है। तो जनवरी फरवरी में इसके फ्लावर बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो मेरे पास ये और भी बहुत सारे प्लांट हो चुके हैं, यानी एक प्लांट आया था और एक फ्लावर आया था उस प्लांट पे, और उसी से मैंने शायद मेरे पास ये कम से कम दस प्लांट तो हो ही गए हैं। तो मेरे तीन प्लांट नीचे हैं, यहाँ पे भी बड़े-बड़े दिखाऊंगी मैं आपको, वो भी काफ़ी बड़े-बड़े हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो मिट्टी है ये मैंने गोबर की खाद मिला के पहले से तैयार करके इकट्ठा भर के रखा हुआ है, और मेरे हस्बैंड मेरी हेल्प करते रहते हैं, तो उन्होंने ही मिट्टी ला के दी वहाँ से, और मैं बैठे-बैठे इनको रिपोर्ट कर दिया और मेरे जो प्लांट्स हैं उनमें पानी डाल दिया मेरे हस्बैंड ने। तो ऐसे अगर घर में कोई हेल्प करने वाला हो थोड़ी सी, तो हमारी गार्डनिंग अच्छे से होती रहती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बोटल्स वगैरह में मैं लगा दूंगी इनको, ये अच्छे से इनमें चल जाएंगे। अच्छी अच्छी मिट्टी इनमें डली हुई है और ऐसे प्लास्टिक बोतल का आप यूज कर सकते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है मेरे कितने सारे बन गए और ये काली मिट्टी है, इसको मैं फेंक दूंगी, ये हमारे काम की है नहीं। तो फ्रेंड्स ये मैंने रिपोर्ट कर दिए सभी, अभी आपको दिखाती हूँ। ये मैंने यहाँ पे रख दिए हैं और इनमें सब में थोड़ा-थोड़ा पानी डाल दिया है। दस दिन के बाद इनका आपको अपडेट दिखाऊंगी। अभी आप विंटर में अगर फ्लावरिंग चाहते हैं तो आप कलांचो की कटिंग लगा सकते हैं। मैंने कलांचो की कटिंग पंद्रह दिन पहले लगाई थी। ये देखो छोटे बोतल में भी लगाई थी, डब्बे में भी लगा सकते हैं। और ये वाला जो प्लांट है ये भी फ्लावरिंग वाला प्लांट है, इसका भी कई बार मैं नाम भूल जाती हूँ। और ये मैरीगोल्ड का तैयार कर सकते हैं आप, गुलदाउदी की भी कटिंग लगा सकते हैं, गुलदाउदी भी विंटर फ्लावर वाला प्लांट है। जैसे ये मेरे शीट से बने हैं, कुछ मैंने कटिंग से बनाए, ये ऐसे फ्लावर आते हैं। तो फ्रेंड्स आपको अगर इस वीडियो में थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिला हो और थोड़ी सी भी मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, कोई प्लांट अच्छा लगा हो, कटिंग अपडेट अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक और चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friend.